नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि telmijub tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, telmijub tablet को कैसे लेना चाहिए और telmijub tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि telmijub tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। telmijub एक ब्रांड नेम है। telmijub tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टेल्मिसार्टन होता है। telmijub tablet 20 mg, 40 mg व 80 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। telmijub tablet का उपयोग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानी जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए telmijub tablet का उपयोग किया जाता है। telmijub tablet ब्लड प्रेशर को कम करती है और दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किडनी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120/80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ऊपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में telmijub tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में telmijub tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस्त होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, ब्लड प्रेशर का ज्यादा कम होना, कमर में दर्द होना, उदास महसूस करना, नींद आने में परेशानी होना, दिल की धड़कन का कम होना आदि side effects telmijub tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में telmijub tablet की वजह से जुकाम और गले में खराश या इन्फेक्शन भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि telmijub tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। telmijub tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। telmijub tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में telmijub 20 mg tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन बाद में जरूरत पड़ने पर डॉक्टर डोज को बढ़ाकर telmijub 40 mg tablet या telmijub 80 mg tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि telmijub tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। telmijub tablet के साथ दर्द कम करने की दवाइयां जैसे एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक या आइबुप्रोफेन आदि दवाओं का सेवन telmijub tablet के साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि telmijub tablet के साथ इन दवाओं को लेने से telmijub tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है और इसके अलावा किडनी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। लिवर या किडनी की कोई बीमारी होने पर telmijub tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए लिवर या किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में लिवर और किडनी की कार्यप्रणाली को मॉनिटर करते रहना चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको telmijub tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए telmijub tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका telmijub tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।